हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं Class 11th की जो आपकी बायोलॉजी की बुक है उस chapter number 7 structure organisation animals. इस चैप्टर में हम आज हम चैप्टर ये आगे हम कवर करने वाले हैं। हमने प्रीवियस वीडियो में जो एनाटॉमी हमने स्टार्ट कर दिया था, इस चैप्टर की Cockroach की एनाटॉमी हमने पढ़ना स्टार्ट कर दिया था। हमने जो एलिमेंट्री कनाल के बारे में पढ़ा था और हमारा थोड़ा पोर्शन बचा हुआ था मॉर्फोलॉजी का जो है एब्डोमेन वाला, वो हमने जो कवर किया था। हमने जो पढ़ा था मेन मैंने आपको सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट बताया था कि जो एनल स्टाइल होता है वो एबसेंट होता है फीमेल्स में, सिर्फ मेल्स में प्रेजेंट होता है, और जबकि एनल सर्काई दोनों में होता है। और ये क्वेश्चन जो है पी वाई क्यूज में 2020 में जो है आया भी हुआ था कि क्या फीचर है, डिस्टिंग्विश फीचर है जो कि मेल को फीमेल से अलग करता है। आगे एक और, एक और जो आपका जो है फीचर दिया हुआ है जो कि मेल को फीमेल से अलग करता है, यूरिकोज ग्लैंड पाई जाती है इनमें, जो कि सिर्फ मेल में पाई जाती है। तो इसके बारे में भी आगे डिस्कस करेंगे एक्सक्रीशन वाले पार्ट में। तो ये सब मैंने आपको बताया था, ये मैंने अलग अलग सेगमेंट्स पर क्या चीज़ें पाई जाती हैं बताया था मैंने आपको। फिर उसके बाद हमने जो डिस्कस किया था, मैंने आपको ये एक क्वेश्चन और इसी, इसी Cockroach से ही आया था 2020 में कि इनका जो है ऑर्डर क्या होगा, कि कहाँ से जो है इनका स्टार्ट होगा, जो फेरिंग से स्टार्ट होगा इनका डाइजेस्टिव सिस्टम और कहाँ पर ख़त्म होगा, एनस पे जो ख़त्म होगा। ये पूरा जो है इस तरह से आया हुआ था। ये करेक्ट ऑर्डर चूज़ कीजिए। तो आप सबसे पहले फेरिंग्स, उसके बाद सलाइवरी ग्लैंड, नहीं फेरिंग्स के बाद oesophagus, crop, gizzard, hepatic caeca, midgut, Malpighian tubules, ये सारी चीज़ें जो है आई हुई थी। इसके क्वेश्चन आया था 2020 में। तो ये चीज़ें मैंने आपको सारी चीज़ें बताई थी, क्या होते हैं इनके फंक्शंस, क्या होते हैं। क्रोप जो है फूड को स्टोर करता है, गिजार्ड जो है ग्राइंडिंग में हेल्प करता है, माल्फिजियन ट्यूब्यूल्स क्या करते हैं वो जो है एक्सक्रीशन में हेल्प करते हैं, एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स को रिमूव करने में। हीमोलिम्फ मैंने आपको बताया था इनका ब्लड होता है, क्योंकि इनमें जो है आर अब जो है हीमोग्लोबिन नहीं पाया जाता है इनके ब्लड में, इसका वाइट ब्लड होता है, इसलिए ये सारी चीज़ें बताई थी मैंने आपको। हेपेटिक सीके फिर गैस्ट्रिक सीके बताई थी, जो कि क्या, जो कि आपकी जो इनमें प्रेजेंट होती है, क्या करती है, डाइजेस्टिव जूस को सिक्रीट करती हैं। सारी चीज़ें हमने पढ़ी थी अच्छी तरह से। सो आप आपको समझ आ गई होंगी। अगर आपको वीडियो देखनी है तो आप मेरे चैनल में जाके देख सकते हैं। तो चलिए आज हम स्टार्ट, स्टार्ट करते हैं ब्लड वैस्कुलर सिस्टम को। हम जो आज ब्लड वैस्कुलर सिस्टम के बारे में जिससे पहले हम पढ़ने वाले हैं, किस तरह से इनके ब्लड जो है बॉडी में फ्लो करता है, इसके बारे में पढ़ेंगे अच्छे तरह से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इनके ब्लड वैस्कुलर सिस्टम की हम बात करें तो ये जो इनके जो ब्लड वैस्कुलर, यहाँ पे दो टर्म्स आएंगी, ओस्टिया, ओस्टिया होता है, एक साइनसिस होता है। ओस्टिया क्या होता है कि इनके ब्लड में जो है ओपनिंग्स होती है इस तरह से। मान लीजिए मैंने आपको इनका, इनका जो एक तरह से ऐसे ब्लड दिखाया हुआ है, इनका ऐसे जो है ब्लड वैस्कुलर सिस्टम इसी तरह से डायग्राम मैंने आपको ऐसे, ऐसे ये वाला डायग्राम ही थोड़ा शॉर्ट में करके दिखाऊँ तो मैं आपको यहाँ पे कुछ जो है ओस्टिया प्रेजेंट होते हैं इस तरह से, ओपनिंग्स प्रेजेंट होती है इस तरह से। यहाँ पे मैं आपको अलग अलग से लेके दिखाऊँ तो इस तरह से ऐसे जो यहाँ पे ओपनिंग्स प्रेजेंट होती है छोटी छोटी, यहाँ पे ओपनिंग्स प्रेजेंट होती हैं यहाँ पे इन, इन कोनों पे, यहाँ पे हर एक जगह ओपनिंग्स प्रेजेंट होती है Cockroach में, जिसे हम कहते हैं ओस्टिया कहते हैं। Open, these are the opening, openings of heart. Heart की ओपनिंग होती है यहाँ पे ओस्टिया, जिन्हें हम ओस्टिया कहते हैं, जिनके थ्रू क्या होता है ब्लड इनमें एंटर करता है। फिर उसके बाद साइनसिस होता है इनमें। साइनसिस मतलब this is the open space where the blood is filled. यहाँ पे जो है ओपन स्पेस होगा अंदर, जहाँ पे ब्लड जो है इनका फिल हो जाएगा अंदर की तरफ, ओस्टिया के थ्रू एंटर करता है और अंदर जो है साइनसिस में जो है ब्लड फिल हो जाता है। यहाँ पे इनमें जो है यहाँ पे साइनसिस ब्लड आता है, साइनसिस में यहाँ पे जो है फिल हो जाता है पूरी बॉडी में इस तरह से फिर जो है बहता है।
ये तो आई आपको थोड़ा बहुत ये क्लियर हुआ होगा और आगे हम अच्छी तरह से पढ़ते हैं, इसको एनसीईआरटी लाइन बाय लाइन पढ़ते हैं। Blood vascular system consist cockroach is an open type. इनमें क्या होता है, ओपन टाइप होता है, मतलब इनमें जो है कोई भी कैपिलरी नहीं होती, आर्टरीज और वेन्स होती है, इनमें कोई भी कैपिलरी नहीं होती। मैंने आपको चैप्टर नंबर फोर में बताया था ओपन टाइप क्लोज टाइप क्या होता है। इनमें जो है ब्लड जो है डायरेक्टली जो फ्लो करता है, कोई एकदम से जो कहीं भी जाके एकदम से जो बात कर, एकदम डायरेक्टली ब्लड वेसल्स में जो है बात करता है, ब्लड बात करता रहता है प्रॉपरली। इनके पास चैनल्स नहीं है, इनके पास जो कैपिलरी नहीं होती, इनके पास आर्टरीज वेन्स तो होती हैं। बट ब्लड वेसल्स, ये मैंने आपको चैप्टर नंबर फोर में भी बताया था अच्छी तरह से। Blood vessels are poorly poorly developed, blood vessels poorly developed होती हैं क्योंकि इनमें जो है आर्टरी वेन तो होती है बट इनमें क्या नहीं होती, कैपिलरी नहीं होती। एंड ओपन इनटू स्पेस, एक स्पेस में जाके ओपन होती है, ओपन में होती है स्पेस में जाके, जिसे हम कहते हैं हीमोसील, हीमोसील कहते हैं, स्पेस का नाम है, स्पेस में जाके ओपन होती है, जिसे हम कहते हैं हीमोसील कहते हैं। अरे वो और साइनसेस क्या होती हैं, साइनसेस मैंने आपको बताया ओपन तो स्पेस में ही होती है, लेकिन वहाँ पे होती है जहाँ पे ब्लड जो है फिल होना होता है, और ये जहाँ पे open spaces where the blood is filled. Visceral organs located in the haemolymph are bathed in the blood. Directly blood में जो है विसरल ऑर्गन्स जो इनके बात करते हैं, जो भी इनके ऑर्गन्स होते हैं विसरल ऑर्गन्स होते हैं, वो डायरेक्टली ब्लड में जो है बात करते हैं, जिसे हम कहते हैं हीमोलिम्फ कहते हैं। इनके ब्लड को हम हीमोलिम्फ कहते हैं क्योंकि इनमें जो, जो है कोई भी क्या नहीं होती है, जो है इनमें कोई भी हीमोग्लोबिन जो है नहीं पाया जाता, इनका ब्लड जो है वाइट होता है। इसके ब्लड को हम जो है कलरलेस होता है इनका ब्लड, इसलिए क्योंकि इनमें हीमोग्लोबिन नहीं पाया जाता, हमारे तो हीमोग्लोबिन पाया जाता है, इससे वजह से हमें रेड कलर मिलता है, मिलता है, इनमें नहीं होता, इसलिए इनके ब्लड को हम हीमोलिम्फ कहते हैं। The haemolymph is composed of colourless plasma, colourless plasma होता है इसमें, हीमोसाइट सेल्स, इन ये हीमोसाइट्स होते हैं, मतलब कुछ सेल्स होते हैं, हीमोसाइट सेल्स होते हैं इनके में। Heart of cockroach consist of elongated muscular tube lying along the mid dorsal line of the thorax and abdomen. इनमें जो एलरी मसल्स पाए जाते हैं, बीच में आप देख सकते हैं ये एलरी मसल्स हैं जो कि ट्वेल्व इन पेयर्स होती हैं, बारह पेयर्स होते हैं इनके। ये क्या होती है, एलरी मसल्स होती है जिनके थ्रू यहाँ पे जो है ब्लड फ्लो जो है हो के आता है, ब्लड फ्लो होके आता है, और जो है इनमें ऊपर की तरफ एंटीरियर आयोर्टा होता है, आयोर्टा होता है। आगे बात करेंगे हम इसके बारे में, अब किस तरह से ब्लड जो है फ्लो करता है वो बताया हुआ है थोड़ा सा ये। Blood from sinuses enter through the heart. Sinuses से क्या होगा, ब्लड जो है एंटर होगा। साइनसेस मैंने आपको अभी बताया ओपन स्पेसेस जहाँ पे ब्लड फिल होता है, वहाँ से क्या होगा, एंटर थ्रू the ostia के थ्रू एंटर होगा उसमें, and is pumped anterior to the sinuses again. फिर उसके बाद एंटीरियरली जो वापस से इस तरह से ब्लड जो है वापस से जो है साइनसेस में दोबारा से फ्लो हो जाएगा, फिर से इनमें फ्लो चलता रहेगा, इसी तरह से इनमें फ्लो चलता रहेगा। सो आई आपको क्लियर हुआ होगा। इनमें थोड़ा सा ही दिया हुआ है, हमें थोड़ा बहुत ही जो है पढ़ना है इसमें, सिर्फ ज़्यादा हमें डिटेल में नहीं पढ़ना है। उसे कुछ टर्म्स याद रखिए, किस तरह से फ्लो है बस ये याद रखिएगा। अब उसके बाद हम बात करेंगे Respiratory सिस्टम। ये हमने कौन से सिस्टम की बात करी, ब्लड वैस्कुलर सिस्टम की, किस तरह से ब्लड जो है फ्लो होता, थोड़ा सा हमने इसके बारे में जो है डिस्कस किया। और उससे पीछे हमने पिछली वीडियो में हमने उससे पीछे क्या किया था, हमने स्टार्टिंग में सबसे पहले जो एलिमेंट्री कनाल के बारे में डिस्कस किया, मतलब डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में।
जो हमने डिस्कस किया था। तो अब देखते हैं, आगे देखते हैं Respiratory सिस्टम के बारे में देखते हैं। Respiratory सिस्टम के बारे में देखिए, इसके बारे में आपको बताऊं तो सबसे पहले मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ Respiratory सिस्टम में इन इनमें क्या होता है। Respiratory सिस्टम में इनमें स्पायरेकल्स पाए जाते हैं। मतलब क्या हो गया, किस तरह से जो है आपके ट्रैकिया, एक ट्रैकिया तो आपको पता ही होगा, तो ट्रैकिया इनमें होता है, इनमें भी ट्रैकिया होता है, हमारे में भी होता है। तो इनमें जैसे ट्रैकिया हो गया, ट्रैकिया हो गया इनमें, ये क्या हो गया, ट्रैकिया हो गया, टी लिख देता हूँ, ट्रैकिया हो गया। और उसके बाद यहाँ पे क्या होती है, इस तरह से जो है स्फिंक्टर प्रेजेंट होते हैं। ये तो क्या हो गया, स्पायरेकल्स हो गए, ये क्या हो गया, स्पायरेकल्स, एस लिख देता हूँ, एस एस पी लिख देता हूँ, जो है स्पायरेकल, एस पी स्पायरेकल। और यहाँ पे क्या होती है, स्फिंक्टर होते हैं जो कि स्पायरल की, स्पायरेकल को, स्पायरेकल की ओपनिंग को जो है रेगुलेट करते हैं। ये जो है स्फिंक्टर्स होते हैं, क्या होते हैं, स्फिंक्टर्स होते हैं, एस पी एच लिख देता हूँ, स्फिंक्टर्स इनमें पाए जाते हैं जो कि रेगुलेट करते हैं ओपनिंग को स्पायरेकल्स की। जो स्पायरेकल्स हम जो है यहाँ पे खुलने हैं या फिर नहीं खुलने हैं, ये जो है स्फिंक्टर होते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे ये स्फिंक्टर पाए जाते हैं, ये स्फिंक्टर होते हैं। और ये क्या हो गया, स्पायरेकल हो गया, देखिए ये स्पायरेकल हो गया। अब ये आगे जाके जो है इस तरह से जो ब्लड आएगा, जो इनमें जो है ऑक्सीजन आएगी, इस तरह से ब्लड आएगा, यहाँ पे जो ऑक्सीजन आएगी, ब्लड नहीं ऑक्सीजन आएगी जो भी, तो यहाँ पे क्या होती है, इनके पास रिंग्स होती हैं इस तरह से। ये क्या होती है, रिंग्स होती हैं इस तरह से। ट्रैकिया ये ट्रैकिया के पास क्या होंगी, रिंग्स होती है, ये नहीं होती, ट्रैकिया के पास रिंग्स होती हैं। तो क्या होगा यहाँ पे, और ये ये क्या होगी, ये वाली टिश्यू की साइट हो गई यहाँ पे, इस तरह से हम टिश्यू कह सकते हैं। तो यहाँ पे डायरेक्टली जो ब्लड आएगा उसमें ऑक्सीजन होगी। और यहाँ पे ये जो फाइन ट्यूब्यूल्स में आगे जाके डिवाइड हो जाते हैं, ये आगे डिवाइड होते हैं, ट्रेकिया आगे डिवाइड होता है, इसे हम कहते हैं ट्रेकियोल्स कहते हैं। तो इनमें क्या हो गया, इस तरह से हम बॉडी में आपको बनाऊँ तो Cockroach की इस तरह से बॉडी हो गई। यहाँ पे जो इनके ट्रैकियल्स जो है स्पायरेकल्स पाए जाते हैं, और जो कि आगे फाइन आगे जो है जाके डिवाइड किस में होते हैं, आगे जाके फर्दर ऐसे डिवाइड होते हैं, किस में डिवाइड होते हैं, ट्रैकियोल्स में डिवाइड होते हैं, जो कि टिश्यू के पास जो जो जाके खुलते हैं, वहाँ पे ऑक्सीजन का एक्सचेंज हो जाता है। I hope आपको क्लियर हुआ होगा। अब पढ़ते हैं एनसीईआरटी को। The respiratory system consist of, respiratory system में क्या होता है, respiratory system consist of a network of trachea. Trachea का नेटवर्क होता है एक तरह से, मैंने आपको इस तरह से, ये तो स्पायरकल हो गया, इसमें जो स्फिंक्टर पाया जाता है, और ये जो है जो है नेटवर्क हो गया ट्रैकिया का, इस तरह से काफ़ी सारे होंगे, तो इस तरह से जो है नेटवर्क हो गया ट्रैकिया का। और ये आगे जाके किस में खुलते हैं, आगे जाके देखते हैं, network of trachea that open out, open through the ten pairs होते हैं, ten pairs of small holes called spiracles. कितने पेयर पाए जाते हैं, दस पेयर्स, टेन पेयर्स पाए जाते हैं। ये नंबर जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस चैप्टर में काफ़ी कुछ काफ़ी जो है जगह नंबर्स का यूज़ किया गया है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नीट में एज it is question बन सकता है इस पर। स्मॉल होल्स होते हैं, spiracles present on the lateral side of the lateral side में जो है प्रेजेंट होते हैं। इस तरह से मैंने आपको बताया था लेटरल साइड या डोर्सल साइड या वेंट्रल साइड, यहाँ पे इनमें जो है प्रेजेंट होते हैं। ये वाली डोर्सल, ये वाली वेंट्रल और ये वाली कौन सी होगी, लेटरल साइड हो गई। इस तरह से भी लेटरल साइड पे प्रेजेंट होंगे।
देखिए ये ऊपर वाली, ये ऊपर का हिस्सा दिखाया हुआ है डॉर्सल, नीचे इसका नीचे का हिस्सा भी होगा तो टू डी है, नीचे का हिस्सा होगा जो है आपका कौन सा होगा, नीचे वाला वेंट्रल होगा। और ये देखिए साइड का हिस्सा दिखाया हुआ है, ये वाला साइड का हिस्सा होता है ये वाला, तो ये हो गया लेटरल वाला। तो लेटरल पे जो है पाए जाते हैं इसी तरह से, तो लेटरल पे पाए जाते हैं। थिन ब्रांचिंग ट्यूब्स जिसे हम कहते हैं ट्रैकियल ट्यूब्स, सब डिवाइडेड इनटू ट्रैक्यूल्स। इनमें जो है ट्रैकियल ट्यूब्स जो पाई जाती हैं, जो कि आगे सब डिवाइड हो जाती हैं ट्रैक्यूल्स में। मैंने आपको भी बताया इस तरह से आगे जाके ट्रैक्यूल्स में जो है डिवाइड होती हैं। यहाँ पे भी थोड़ी थोड़ी डिविजन्स होती हैं, फिर और ज़्यादा डिविजन्स होती हैं, फाइनली ये जो है ट्रैक्यूल्स पे जो है खुलती हैं टिश्यू की साइड पे। यहाँ पे टिश्यू होगा, टिश्यू की साइड पे खुलती हैं। कैरी ऑक्सीजन, ऑक्सीजन कैरी करती हैं from air to all the parts, हर एक पार्ट तक एयर से जो जो है कैरी करती है, ऑक्सीजन कैरी करती है एयर से, जो हवा से बाहर से ऑक्सीजन कैरी करती है, हर एक पार्ट तक पहुंचा देती है। द ओपनिंग ऑफ स्पायरिक, जो मैंने आपको यही बताया अभी, the opening of the spiracles is regulated by the sphincter. मैंने आपको बताया इस तरह से यहाँ पे जो है ये, ये स्पायरिकल्स हो गए, ये स्पायरिकल्स हो गए, और यहाँ पे इस तरह से स्फिंक्टर जो है पाए जाते हैं इस तरह से। यहाँ पे स्फिंक्टर हो गए जो कि रेगुलेट करते हैं ओपनिंग को स्पायरिकल्स की। Regulated by the sphincter. Opening of the, the opening of the spiracles is regulated by the sphincter. ये इनकी ओपनिंग को रेगुलेट करता है sphincters. Exchange of gases take place at the tracheoles by diffusion. Tracheole पे जो है एक्सचेंज होता है गैसेस का, वहाँ पे टिश्यू की साइड पे, यहाँ पे इस तरह से ट्रैक्यूल्स हो गए, यहाँ पे टिश्यू की साइड, टिश्यू की साइड पे, और किसके थ्रू, डिफ्यूजन के थ्रू जो इनमें होता है ये। सो I hope आपको क्लियर हुआ होगा, I hope आपको क्लियर हुआ होगा। अब मैंने थोड़ा बहुत आपको जो है डायग्राम जो है बना के थोड़ा समझाने की कोशिश करी है। इसमें जो बुक में डायग्राम नहीं है, बट फिर भी आपको डायग्राम से अच्छी तरह से समझ आ जाता है। डायग्राम से जो काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं वैसे भी बायो में। और ये जो ट्रैक्यूल्स होते हैं डायरेक्टली जो किससे अटैच होते हैं, टिश्यूज से डायरेक्टली अटैच होते हैं, तो यहाँ से जो डिफ्यूजन का एक्सचेंज होता है। उसके बाद हम पढ़ेंगे एक्सक्रीशन के बारे में। हमने जो दो हमने कंप्लीट कर लिए हैं। सबसे पहला हमने करा था ब्लड वैस्कुलर सिस्टम। सबसे पहले हमने प्रीवियस वीडियो में एलिमेंट्री कनाल डाइजेस्टिव सिस्टम करा, फिर इस वीडियो में अभी हमने जो है ब्लड वैस्कुलर सिस्टम करा, फिर उसके बाद हमने रेस्पिरेटरी सिस्टम करा। ये दो सिस्टम हमने कर लिए हैं अच्छी तरह से। अब हम आगे करते हैं एक्सक्रीशन और फिर उसके बाद करेंगे नर्वस सिस्टम। तो आज इस ये इस वीडियो में यही होगा, क्योंकि ये काफ़ी जो है जो उसके बाद जो आपका रह गया रिप्रोडक्टिव सिस्टम, ये काफ़ी डिटेल में दिया हुआ है। जो आपका रिप्रोडक्टिव सिस्टम है काफ़ी डिटेल में दिया हुआ है, नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Excretion, excretion is perform perform by the Malpighian tubules. जो माल्फिजियन ट्यूब्यूल्स ट्यूब्यूल्स हमने जो है पढ़ी थी, वन हंड्रेड टू वन फिफ्टी होती हैं, hundred to one fifty Malpighian tubules होती हैं, ये हमने पढ़ी थी। जो ये कहाँ पे प्रेजेंट होती है, that the present at the junction of mid gut and hind gut. ये जंक्शन में प्रेजेंट होती है। मिड गट मतलब मेसेंट्रॉन और हिंड गट के जंक्शन में प्रेजेंट होती है Malpighian tubules, hundred to one fifty होती है और येलो कलर्ड होती है, थिन होती है। साइजेस हमने इसके बारे में पढ़ी थी। जो एक्सक्रीटरी जो है प्रोडक्ट्स को जो है हेल्प कर, एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स को रिमूव करने में हेल्प करती है। तो किसके थ्रू परफॉर्म होता है, माल्फिजियन ट्यूब्यूल्स के थ्रू जो है परफॉर्म होता है।
Each tubule is lined by glandular and ciliated ciliated cells. जो हर एक ट्यूब्यूल होता है इसके अंदर वो किससे जो है लाइंड होता है, ग्लैंडुलर सेल्स से, glandular and ciliated cells. Glandular cells क्या करती हैं, ये क्या सिक्रीट करती हैं, वेस्ट को सिक्रीट करती है। वेस्ट या मतलब हम कह सकते हैं यूरिक एसिड। इनमें जो यूरिक एसिड जो है सिक्रीट होता है, जो है इनमें यूरिक एसिड जो सिक्रीट किया जाता है वेस्ट के फॉर्म में, यूरिक एसिड इनमें निकलता है, इसलिए हम इन एनिमल्स को जो है यूरिकोटेलिक कहते हैं। जिनमें यूरिया निकलता है उनको यूरियोटेलिक कहते हैं, जैसे हम ह्यूमन्स हो गए, और जिनमें जो जिनमें अमोनिया निकलता है अमोनियोटेलिक हो गए। तो इसके बारे में चैप्टर नंबर नाइनटीन में भी पढ़ेंगे अच्छी तरह से। तो इनमें क्या निकलता है, वेस्ट मटेरियल जो इन, इनके इन, इनके किस फॉर्म में निकलता है, यूरिक एसिड के फॉर्म में, इसलिए हम इनको यूरिकोटेलिक कहते हैं, यूरिकोटेलिक कहते हैं। तो इस ग्लैंडुलर सेल्स क्या करती हैं, जो है वेस्ट मटेरियल को रिलीज करती है, जिसे हम कहते हैं यूरिक एसिड। और ये सिलिएटेड सेल्स क्या करती हैं, ये पुश करती हैं वेस्ट मटेरियल को जो है इलियम में, जो इलियम वाला रीजन है उस रीजन में इसको पुश कर देती हैं, जिसके थ्रू एक्सक्रीशन जो है हो जाता है। You they absorb nitrogen waste, ये क्या करते हैं, ये मैंने आपको अभी बताया, absorb nitrogenous waste, absorb nitrogenous waste products and convert them into uric acid which is excreted out through the hindgut. Hindgut के थ्रू जो है एक्सक्रीट हो जाता है, मतलब इलियम के थ्रू एक्सक्रीट हो जाता है। एब्जॉर्ब करते हैं सबसे पहले नाइट्रोजन ऑफ वेस्ट प्रोडक्ट्स को, तो उसे हम जो है कन्वर्ट करते हैं यूरिक एसिड में, इसलिए हम इनको कहते हैं therefore this insect is called uricotelic. Uric uric acid को कन्वर्ट करते हैं, इसलिए हम इनको क्या कहते हैं, यूरिकोटेलिक कहते हैं। In addition the fat body, nephrocytes and अब इनके अलावा भी यूरिक यूरिक एसिड के अलावा इनमें क्या जो है किस मैल्फीजियन ट्यूब्यूल्स के अलावा भी कौन सी चीज़ें इनमें हेल्प करती है उसके बारे में बताया हुआ है। In addition the fat body, nephrocytes हो गए, फैट बॉडी हो गई, फैट बॉडी इनको हम जो दूसरे नाम से कहते हैं यूरेट ग्लैंड, यूरेट सेल्स कहते हैं हम इनको। नेफ्रोसाइट्स हो, हो गई, ये क्या करती हैं, नेफ्रोसाइट्स जो है क्या करती हैं, यूरिक एसिड को भी स्टोर करती हैं और क्या करती है, बैलेंस करती है हीमोलिम्फ को जो है बैलेंस करती है। नेफ्रोसाइट जो आपकी हीमोलिम्फ को भी बैलेंस करती है, जो आपका हीमोलिम्फ में ब्लड होता है उसको बैलेंस करती है, यूरिक एसिड को स्टोर करती है, इसका फंक्शन होता है ये। क्या क्या होता है, फैट बॉडी जिनको हमको यूरिएट सेल, यूरेट सेल भी के नाम से भी जानते हैं। और क्या, और क्या होता है, नेफ्रोसाइट्स हो गए, मैंने आपको भी बताया, इनमें जो बैलेंस करती हैं हीमोलिम्फ को, यूरिक एसिड को स्टोर करती हैं। And uricose gland also helping excretion, ये इसमें एक्सक्रीशन में हेल्प करती हैं। और देखिए यहाँ पे आ गया यूरिकोज ग्लैंड, मैंने आपको बताया था थोड़ी देर पहले वीडियो स्टार्ट करते ही कि ये सिर्फ मेल में पाई जाती है, मेल का ही करेक्टरिस्टिक है। तो इसमें हमने प्रीवियस वीडियो में पढ़ा था कि एनल स्टाइल सिर्फ मेल में पाया जाता है, एब्डोमेन वाले रीजन में मैंने आपको बताया था जब एब्डोमेन पढ़ाया था, एनल स्टाइल जो है मेल में पाया जाता है, फीमेल में एबसेंट होता है। ऐसे ही जो यूरिकोज ग्लैंड होता है ये सिर्फ मेल में पाया जाता है, ये भी फीमेल में जो है एबसेंट होता है, ये मेल में नहीं पाया जाता है। सो I hope आपको क्लियर हो गया होगा, एक्सक्रीशन भी हमने अच्छी तरह से पढ़ लिया है, क्लियर हो गया होगा। तो इनमें सारी चीज़ें पाई जाती हैं, इस तरह से इनमें एक्सक्रीशन होता है। हमने ब्लड वैस्कुलर सिस्टम पढ़ा, उसके बाद हमने जो है उसके बाद हमने Respiratory सिस्टम पढ़ा, फिर उसके बाद हमने एक्सक्रीटरी सिस्टम पढ़ा भी। अब आप आगे बढ़ते हैं, जो है आगे बढ़ते हैं हम नर्वस सिस्टम। इसमें काफ़ी इंटरेस्टिंग एक फैक्ट है, हम जानेंगे Cockroach के बारे में, वो भी जानेंगे और इसके बारे में पढ़ेंगे भी अच्छी तरह से। तो इसके बारे में जो है नर्वस सिस्टम के बारे में सबसे पहले हम जो है बात करते हैं। तो इनमें जो नर्वस सिस्टम होता है, जो एक मैं आपको पॉइंट अभी बताता हूँ जो कि इसका फैक्ट है, एक तरह से काफ़ी अच्छा फैक्ट है कि इनका जो, जो ये मान लीजिए Cockroach, मैंने आपको नॉर्मल रफली सा मैंने आपको Cockroach देखिए बनाया मैंने आपका, तो ये, ये इसके जो, जो ब्रेन रीजन है, ये वाला रीजन है, यहाँ पे क्या होता है, ये इस वाले रीजन पे जो होता है इस गैंग्लियन पाया जाता है, गैंग्लियन पाया जाता है। गैंग्लियन क्या होता है, ये जो है कई सारी सेल बॉडी मिलकर जो है एक फ्यूजन होता है सेल बॉडी का। These are the fusions of many cell body. जब सेल बॉडी होता है, मैंने आपको न्यूरॉन वाले में बताया था, सेल बॉडी होता है उससे कई सारे जो है फ्यूजन से मिलकर जो है गैंग्लियन बनता है। तो इनमें जो ब्रेन के ब्रेन में जो इनका गैंग्लियन पाया जाता है उसे हम कहते हैं supro, supra oesophageal ganglion, S O supra oesophageal ganglion. N C E R T में यहाँ पे देखिए लिखा भी हुआ है सुप्रा इसोफेजियल गैंग्लियन, गैंग्लियन जो कि देखिए brain represented by the brain में जो है ये पाया जाता है, सुप्रा इसोफेजियल गैंग्लियन इनमें पाया जाता है। ये क्या करता है, supplies to the head region को जो है सप्लाई जो है करता है, ये हेड रीजन को जो है सप्लाई करता है ब्लड, जो यहाँ पे जो है हेड रीजन को सप्लाई करता है। ये क्या करता है, ब्लड को सप्लाई करता है, यहाँ पे जो इंफॉर्मेशन को सप्लाई करता है, इंफॉर्मेशन को जो सप्लाई करता है यहाँ पे ब्रेन के रीजन में पाया जाता है। यहाँ पे ये आपका कौन सा सुपर, सुप्रा इसोफेजियल गैंग्लियन किसको सप्लाई करेगा, हेड रीजन को, क्योंकि हेड में सिर्फ पाया जाता है तो हेड रीजन को ही सप्लाई करेगा ये। और उसके बाद यहाँ पे जो इस तरह से यहाँ पे भी पाया जाता है, इस तरह से यहाँ पे एक, यहाँ पे कितने होते हैं, ये तीन तो थोरेसिक रीजन में पाए जाते हैं इस तरह से, जिन्हें हम कहते हैं सब इसोफेजियल गैंग्लियन। ये सुप्रा इसोफेजियल गैंग्लियन हो गए, ये तीन कौन से हो गए, सब इसोफेजियल गैंग्लियन, ये हो गए आपके सब इसोफेजियल गैंग्लियन, ये तीन हो गए। और ये बाकी के तीन छः और होते हैं इसमें, तीन चार पाँच और यहाँ पे छः, यहाँ पे छः होते हैं। तो ये, ये, ये बाकी के छः हैं, ये यहाँ पे कितने, ये, ये आपके कौन से हो गए, थोरैक्स रीजन में हो गए, तीन थोरेसिक, थोरेसिक गैंग्लियन हो गए, और ये छः कितने हो गए, ये छः हो गए आपके एब्डोमिनल गैंग्लियन हो गए, एब्डोमेन में जो है प्रेजेंट होते हैं, ये एब्डोमेन में प्रेजेंट होते हैं छः, और तीन किसमें होते हैं, थोरेसिक में होते हैं, तो थोरेसिक गैंग्लियन हो गए। I hope आपको क्लियर हो गया होगा। इन्हें हम कहेंगे सब इसोफेजियल गैंग्लियन। और ये क्या करते हैं, जो आपके थ्री जो ओके, उसके अलावा आपके जो बाकी के बच गए क्या करेंगे, supply to the rest of the body, ये जो है सप्लाई करेंगे बाकी के जो बॉडी जो बच गई इस हेड पोर्शन तो नीचे नीचे बाकी के रीजन में जो है ये सप्लाई करेंगे, ये जो जो है सब इसोफेजियल गैंग्लियन। इसलिए हम कहते हैं कि Cockroach का हम जो है सर काट दें तो भी वो एक हफ्ते तक मैक्सिमम जी जाएगा, मतलब ज़िंदा रहेगा। तो क्यों, क्यों? क्योंकि इसमें आप देख सकते हैं इसमें सिर्फ थोड़ा सा ही रीजन में जो है सर में जो है थोड़े से रीजन में सुप्रा इसोफेजियल गैंग्लियन मतलब इनका ब्रेन पाया जाता है, लेकिन जो बाकी का है जो ये बाकी का इस रीजन में पाया जाता है नीचे वाले रीजन में, इसलिए हम इन, इनका सर काटेंगे तो कोई प्रॉब्लम मतलब एक हफ्ते तक जो है ज़िंदा रह सकता है, क्योंकि काफ़ी सारा नर्वस सिस्टम का पार्ट जो है नीचे की बॉडी में जो है प्रेजेंट होता है इनमें।
The nervous system cockroach consist of series of fused segmentally arranged ganglia इनमें जो पाई जाती हैं, jointed by paired longitudinal connective tissues on the ventral side. तो ये आपस में जुड़ी रहती हैं कई सारी, तो इनमें जो है पाया जाता है। Three ganglia line in the thorax, तीन गैंग्लिया कहाँ पे पाए जाते हैं? थॉरेक्स में पाए जाते हैं, मैंने आपको बताया था अभी अभी। तो ये वाला थॉरेक्स जो है रीजन हो गया, यहाँ पे थ्री, तीन मैंने आपको इस तरह से एक दो तीन इस तरह से बना के बनाए थे, बता के बताए थे। अभी तीन गैंग्लिया इसमें पाए जाते हैं। नंबर याद रखना आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट है। गैंग्लिया कहाँ पाए जाते हैं? थॉरेक्स में। और बाकी के छः कहाँ पाए जाते हैं? एब्डोमेन में पाए जाते हैं। तो nervous system cockroach spread throughout the body, पूरी बॉडी में जो है फैला हुआ, मैंने आपको भी बताया, लेकिन ब्रेन में थोड़ा सा फैला हुआ है, यहाँ पे फैला हुआ है, पूरी बॉडी में फैला हुआ है, लेकिन बॉडी में ज़्यादा है, ब्रेन में थोड़ा कम है, बाकी की बॉडी में ज़्यादा है। The head hold bits of a nervous system, देखिए ये बात लिखी हुई है ना, और ये क्वेश्चन जो ट्वेंटी ट्वेंटी में जो आया हुआ था, ट्वेंटी ट्वेंटी में जो आया हुआ था, मतलब ये सारे क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ, ये अलग अलग सेट्स में आए हुए थे। देख, ये नहीं है कि एक ही में सब कुछ, ये तीनों क्वेश्चन एक ही चैप्टर से, ये अलग अलग सेट्स में, लेकिन ये क्वेश्चन भी आया हुआ था अभी ट्वेंटी ट्वेंटी वन में या ट्वेंटी ट्वेंटी में अभी आया हुआ था ये क्वेश्चन भी, ट्वेंटी ट्वेंटी में ही था शायद, कि जो आपका Cockroach है एक हफ्ते बाद भी कि वो जिंदा रह जाता है, ये क्वेश्चन था। Head head holds a bits of nervous system, जो हेड उनका बिल्कुल थोड़ा सा नर्वस सिस्टम होल्ड करता है, while that is situated along the ventral, जो बेली साइड होती है, वेंट्रल वाली साइड होती है, वहाँ पे जो इनका पाया जाता है। बाकी का देखिए हेड में थोड़ा सा यहाँ पे सब सुपराइसोफेजियल गैंग्लियन, और बाकी, बाकी में देखिए कितना सारा जो है नर्वस सिस्टम है इनका, ब्रेन जो पूरी बॉडी में फैला हुआ है, बाकी का सब इसोफेजियल गैंग्लियन, इसलिए इनको जो है they so now you understand that if the head of cockroach is cut off it will still live as long as one week, एक हफ्ते का जो है जिंदा रह सकता है। The head region is the, in the head region की बात करें, brain is represented by the supra oesophageal ganglion. मैंने आपको बताया था ना, ब्रेन में क्या होता है, सुप्रा इसोफेजियल गैंग्लियन इनमें पाया जाता है, और जब बाकी बॉडी में बा-, बात करें तो सब इसोफेजियल गैंग्लियन पाया जाता है। Which supply nerves to the antennae को, कंपाउंड आइज को, मतलब हेड रीजन पे ही सिर्फ जो है ये सप्लाई करता है। नर्व्स को जो है, नर्व्स को जो सप्लाई कहाँ पे करता है, सिर्फ हेड एंटीने पे, कंपाउंड आइज पे, मतलब हेड रीजन पे सिर्फ सप्लाई करता है। और जो बाकी नीचे पाया जाता है वो सब इसोफेजियल गैंग्लियन होता है, इसमें लिखा नहीं हुआ। But cockroach, in cockroach the sense organs are, अब सेंस ऑर्गन्स की बात करें, इनमें सेंस ऑर्गन क्या होते हैं, एंटीना होते हैं, मैंने आपको बताया था ये स्टार्टिंग में मॉर्फोलॉजी पढ़ते वक्त। आइज होती है, मैक्सिलरी पैल्प्स होते हैं इनमें। पैल्प्स क्या होते हैं, इस तरह से ये जो है पैल्प्स होते हैं ऐसे इनमें, मैं ये जो पैल्प्स होते हैं इनमें एक डायग्राम में भी आपको दिखाता हूँ, ये इनके पैल्प्स होते हैं, मैंने आपको बताया नहीं है, देखिए ये इनमें पैल्प्स पाए जाते हैं यहाँ पे, ये देखिए पैल्प्स होते हैं इनमें, ये आपको दिख रहे हैं ना, ये वाला, ये वाला, ये वाला, इस तरह से ये जो है पैल्प्स होते हैं इनमें। इनमें क्या क्या होते हैं, पैल्प्स होते हैं।
इनमें जो आइज कंपाउंड आइज होती हैं, एंटीना होते हैं, ये सारी चीज़ें इनमें पाई जाती हैं। लेबियल पैल्प्स होते हैं, एनल सर्काई होते हैं, एक्सेट्रा, ये सारी चीज़ें इनमें होती हैं। The compound eyes eyes are situated at the dorsal side of the head. जो डोर्सल साइड है इनकी उस उस जगह पे क्या पाई जाती है, कंपाउंड आइज पाई जाती है, डोर्सल साइड भी पाई जाती है। ईच आई कंसिस्ट ऑफ, ये मैंने आपको मॉर्फोलॉजी में भी थोड़ा बहुत इसके बारे में बताया था। हर एक जो आई होती है उसमें कंपाउंड आइज इनके पास जो है पाई जा, कंपाउंड आइज जो है पाई जाती है इनके पास, हर एक के पास यहाँ पे कंपाउंड आइज पाई जाती है। हर सिचुए अबाउट टू थाउजेंड हेक्सागोनल ओमेटीडिया इनमें पाए जाते हैं। Each eye consist of about two thousand hexagonal ommatidia, ऐसे जो ऐसे जो हेक्सागोनल स्ट्रक्चर जो इनमें ऐसे जो है पाए जाते हैं, इस तरह से जो है हेक्सागोनल स्ट्रक्चर जो है में पाए जाते हैं। इस तरह से हेक्सागोनल स्ट्रक्चर पाए जाते हैं जो कि अप्रॉक्सीमेट एक आई में, एक कंपाउंड आई में टू थाउजेंड जो है बनते हैं, तो दोनों में चार हज़ार बनेंगे अप्रॉक्स, जो कि इमेज जो इनमें प्रोड्यूस करते हैं। एक, एक जो है, एक जो आपका ये हो गया हेक्सागोनल ओमेटीडिया, फिर दूसरा इनमें इमेज अलग अलग ऐसे ऐसे जो है बनती है। तो इनमें कितने होते हैं, टू थाउजेंड हेक्सागोनल ओमेटीडिया होते हैं, जिन्हें सिंगुलर कहें तो ommatidium. With the help of several ommatidia, कई सारे ओमेटीडिया से मिलके a cockroach can receive several images of object. कई सारी इमेजेस तो इमेजेस इसमें जो है बन जाती है। एक ओमेटीडिया पे एक इमेज बनेगी, फिर दूसरे पे दू-, दूसरे पे दूसरी, तीसरी, फिर चौथी, इस तरह से टू थाउजेंड इमेजेस बनती हैं। With the help of this, ये हो गया, this kind of vision is known as the mosaic vision. इसे हम कहेंगे मोजाइक विजन, इसे हम कहते हैं क्योंकि टू थाउजेंड इमेजेस बनती हैं, इस विजन को हम क्या कहते हैं, मोजाइक विजन। इसका अब इसका मतलब समझिएगा, with more more sensitivity but less resolution. With more sensitivity less resolution का मतलब क्या है, इसे जो है सेंसिटिविटी तो अच्छी होगी लेकिन धुंधला होगा, मतलब इमेज तो उन्हें काफ़ी सारी जो है एक ही इमेज तो उन्हें दूर दूर तक अच्छी तरह से दूर दूर तक दिख जाएगी, लेकिन जो है रिजोल्यूशन कम होगा, उसका मतलब धुंधली दिखाई देगी एक तरह से, इसलिए इसलिए यहाँ पे लेस रेजोल्यूशन लिखा हुआ है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लाइन है, इससे क्वेश्चन एज इट इज़ बन सकता है। More sensitivity but less resolution, उसमें लिख देंगे less sensitivity more resolution, equal equal, या फिर कुछ भी लिख सकते हैं। बीइंग कॉमन या फिर स्टेटमेंट वन टू में इस तरह से करके इसमें इसको भी डाल सकते हैं और किसी को भी डाल सकते हैं। एज लॉन्ग एज देखिए यहाँ पे इस तरह से एज लॉन्ग वन वीक की जगह आपको टू वीक डाल सकते हैं। तो इस तरह से being common, being common during night. अब ये नाइट में जो है ज़्यादा एक्टिव रहते हैं, इसलिए ये रात में अच्छी तरह से देख पाते हैं। Hence called the nocturnal vision, इसलिए हम इनको क्या कहते हैं, नक्टर्नल विजन कहते हैं। इन, इनके विजन को क्या कहते हैं, नक्टर्नल विजन कहते हैं। सो I hope आपको क्लियर हुआ होगा। सो I hope आपको क्लियर हुआ होगा। नर्वस सिस्टम हमने पढ़ा, एक्सक्रीटरी सिस्टम पढ़ा हमने, Respiratory और ब्लड वेस्कुलर सिस्टम पढ़ा। सो I hope आपको क्लियर हो गया होगा। सो आज इस वीडियो में इतना ही पढ़ेंगे। नेक्स्ट वीडियो में आगे हम जो है रिप्रोडक्टिव सिस्टम जो है स्टार्ट करेंगे। फिर नेक्स्ट वीडियो में हमारा चैप्टर खत्म हो जाएगा, उसके बाद हम आगे जो है नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे। सो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी। तो थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।